एक सप्ताह में गणेश चतुर्थी घर घर में मनाई जाएगी, लेकिन इस गांव की कहानी अलग है। गणेश जी का एक नाम विघ्नहर्ता भी है। मान्यता है कि हर तरह के विघ्न वो हर लेते हैं, लेकिन इस गांव के लोगों की करीब एक सदी पुरानी परंपरा है कि ये गणेश पूजन के लिए गांव में प्रतिमा स्थापित नहीं करते हैं। हम बात कर रहे हैं मुलताई से 80 किलोमीटर दूर बसे गांव तरोड़ा बुजुर्ग की। यहाँ के लोगों का मानना है कि गांव में गणेश जी की प्रतिमा स्थापित करने से मौत का सिलसिला शुरू हो जाता है। अजब लोग गजब परंपरा में हम ये बात आपको बता रहे हैं। तरोड़ा बुजुर्ग में लगभग 250 घरों की बस्ती है। यहाँ 2200 लोग रहते हैं। गांव में मुख्य काम खेती और मजदूरी है। इस गांव में गणेश पूजन न करने की विचित्र परंपरा है। ऐसा जानकर आपको ये भ्रम हो सकता है कि इस गांव के लोग या तो कम धार्मिक हैं या नास्तिक हैं। ऐसा कतई नहीं है। यहाँ के लोग बेहद धार्मिक हैं। गांव में हर साल लगभग धूमधाम से दुर्गा उत्सव मनाया जाता है, लेकिन गणेश उत्सव मनाने पर पूरी तरह से प्रतिबंध है। गांव के सरपंच दयाल पंवार बताते हैं, पुरानी मान्यता के चलते गांव में गणेश प्रतिमा न स्थापित करने की परंपरा सालों से चली आ रही है और हम इसको देख रहे हैं। वहीं मदन ने बताया कि उन्हें उनके बुजुर्गों से यह बात पता चली थी कि गणेश प्रतिमा की स्थापना करने पर आपदा आ जाती है, जानवरों की मौत होने लगती है, लोग बीमार होने लगते हैं और गांव में मौतों का सिलसिला शुरू हो जाता है। इसलिए वह भी इसी परंपरा को निभाते आ रहे हैं। गांव में गणेश प्रतिमा की स्थापना वो नहीं करते हैं। वहीं अनीता नागले का कहना है कि सास ने बताया था कि जब भी यहाँ गणेश जी की प्रतिमा आती है तो गांव में नुकसानी का दौर शुरू हो जाता है। इसी के चलते उनकी सास ने भी कभी गणेश प्रतिमा की स्थापना नहीं की थी। उनकी सास को यह बात उनकी भी सास ने बताई थी। इस तरह से पीढ़ी दर पीढ़ी ये परंपरा यहाँ पर चली आ रही है। ग्रामीणों ने तो यह भी बताया कि भगवान गणेश की पूजा सभी करते हैं, लेकिन केवल गांव में गणेश उत्सव नहीं मनाया जाता है। उन्होंने कहा कि गांव में केवल मूर्ति नहीं बैठाने की परंपरा है, जिसको पूरा गांव निभाता आ रहा है। ग्रामीणों का कहना है कि गणेश जी रिद्धि सिद्धि के दाता हैं और प्रथम पूज्य देवता हैं, लेकिन गांव की परंपरा के चलते उनकी स्थापना नहीं की जाती है।
गांव के युवाओं का कहना है कि बुजुर्गों से उन्होंने गणेश उत्सव के बारे में इतनी बातें सुन रखी है कि उन्होंने कभी इस बात की हिम्मत नहीं की कि गांव में गणेश प्रतिमाओं की स्थापना की जाए। गणेश उत्सव के दौरान पास के ही गांव कुप्पीड़ा में भगवान गणेश की प्रतिमाएं स्थापित होती हैं, वहां लोग पूजन करने चले जाते हैं। ग्रामीणों ने बताया कि बस्ती के निचले भाग में पंचायत भवन के पास लगभग 30 साल पहले बाहर से एक साहू परिवार आकर रहने लगा था। इस साहू परिवार ने घर में गणेश प्रतिमा की स्थापना की थी। गणेश उत्सव के पहले दिन जब गणेश प्रतिमा लाई तो उनके घर में एक बुजुर्ग का स्वास्थ्य खराब हो गया और दूसरे दिन ही उनकी मौत हो गई। वहीं उनके पड़ोसी का स्वास्थ्य भी खराब हो गया था, जिसके चलते तीसरे दिन ही प्रतिमा का विसर्जन कर दिया गया था। ग्रामीणों ने बताया कि वह साहू परिवार अब गांव में नहीं रहता। उस समय भी ग्रामीणों ने उस परिवार को गणेश प्रतिमा की स्थापना नहीं करने की समझाइश दी थी, लेकिन उन्होंने यह बात नहीं मानी थी। ग्रामीणों ने बताया कि गांव में शादियों में भी गौरी गणेश नहीं बनाए जाते। कुछ परिवार सुपारी को ही गणेश मानकर पूजा कर लेते हैं, लेकिन ज़्यादातर ऐसे हैं जो सुपारी को भी गणेश मानकर स्थापित नहीं करते। हालांकि पूजन के दौरान सिद्धि विनायक के सभी मंत्रों का उच्चारण होता है, उनकी विधिवत पूजा भी होती है। ग्रामीणों का मानना है कि परंपरा को कम से कम सौ साल से अधिक हो चुके हैं। धार्मिक मान्यता के अनुसार कई जगह ब्रह्मा की पूजा नहीं होती। इसी तरह शैव संप्रदाय शिव के अलावा अन्य किसी आराध्य की उपासना नहीं करता है। वैष्णव संप्रदाय भगना भगवान विष्णु की ही आराधना करता है। अलग अलग जगह पर इस तरह की मान्यताएं प्रचलित हैं। ऐसी मान्यता देश के करीब हर राज्य में अलग अलग रूपों में विद्यमान है।